आए बात करते हैं आनंद की हमारे जीवन का सिर्फ दो ही उद्देश हैं एक ये उद्देश है कि माइंड को पीश चाहिए और हार्ट में आनंद हो अगर दिमाग में शांती हो और हिर्दे में आनंद हो तो और आपको क्या चाहिए मुझे बता दीजिए इसके इलावा कैसे प्राप्र करते हैं इसके लिए तो आप देखी रहें कुंडलनी क्रिया योग देखिए और ये सब योग साधा करिए और अपने माइंड को शांत रखिए लेकिन मैं आपको आनंद का अनभावाज बताता हूं इस रोज के जीवन में आप आनंद कैसे देख सकते हैं य आनंध को तुम तभी अनभाव कर सकते हैं ये आनंद का पहले मतलब तो समझ लो आणनद है क्या आनंद स्टेट ऑफ माइंड है किसम से और कुछ निचादा नहीं है लेकिन एक स्टेट ऑफ माइंड है जिसमें तुम सब जगें हर जगें हर पल परमेश्वर का भान करते हो उसका अन्वव करते हो उसके प्रेम और इसने की गर्माहट ़या वंध त्मे मैसूस होती है smoothie जहां भी तुम जाओगे जिस भी आदमी से तुम मिलोगे अगर तुम्हे वो प्रेम इसने और गर्माहट मैसूस हो और तुम देख सको और सुन सको कि हर जगे से वो बोलता है तो तुम आनंद में हो मैं तुमसे कहता हूँ और यही आनंद की परिभाशा ही है ठीक है इसको मैं अन्भो करता हूँ इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ मैं तुम्हें छोटे छोटे उधारान देता हूँ अगर मैं कहीं जाता हूँ किसी से मिलता हूँ तो मुझे भान हो जाता है कि वो परमेश्वर ही है मैं जिसको देखता हूँ मुझे अनभर रहता है कि हाँ परमेश्वर के इलावा यहाँ दूसरा कोई है नहीं अगर वो मेरे से पैसे अधिक ले रहा है किसी चीज़ के तो वो इस तरीके से लेगा कि वो मुस्कुराते हुए कि मैं समझ जाओंगा कि यह वो ही है अगर वो मुझे कुछ दे रहा है तो मैं समझ जाओंगा कि वो मेरे को दे रहा है प्रेम और इसने से अगर वो मुझे से बात कर रहा है तो कुछ समझा रहा है तो मैं हर जगे जा रहा हूँ कि उससे मिल ला हूँ तो वो हर जगे मुझे अन्भव कर रहा है मैं इतने सारे अन्भव नहीं मैं तो मैं अपने एक दो अन्भव शेयर करता हूँ कि वो मुझे कैसे मिलता है एक दिन मैं पोस्ट आफिस महाने कर गया कुछ एनसी पूरी हुई थी अभी कुछ दिनों पहले की बात है तो मैं अपनी गाड़ी में एक भगवान की फोटो मुर्तियां रखता हूँ साथ में घूमते रहते हैं भगवान मेरे मैंने गाड़ी में ह थी नहीं उतनी खेर मौसम अच्छा था था थोड़े देबाद मैं बाहर आया ऐसे अपना काम अंदर उसको जमा करके बाहर निकला तो मैंने देखा एक लड़का चोटा सा एक फॉर्चूरर गाड़ी आके रुकी एक लड़का चोटा सा उसमें से उतरा और उसने मेरे बचने और देखने की परक होनी चाहिए मैंने गाड़ी खोली भगवान को बाहर निकाला और भगवान को हावा लगी भगवान ठीक हो गया तो इस प्रकार से तुम सब जगे पर मिश्वर का आनंद ले सकते हो तो तुम्हारी गाड़ी में को जाकर उल्टी कर देगा तो त जैसे क्या चीज हो रही है तो मैं बहुत जल्दी रियक्ट कर जाते हो चीजों को देखते नहीं हो तुम्हारी कमी है मैं तुम्हें दूसरा उधारान देता हूं मैं नाका गया कुछ सीडियां खरीदें मैं ने का टाइम कैसे पास वो इस लॉकडाउन में गया सीडि कहीं मिलती नहीं मुझे मालम नहीं था सब लोगों ने सीडियां बेचना बंद कर दिया फिर पी जब मैंने परमेश्वर से कहा तो मुझे एक जगे ले गए उन्होंने का अंदर गली में गुरुद्वारे के सामने कुछ दुगाने हैं वहां तुम्हें मिल जाएगी मैं वहां गया तो मैंने देखा मुझे एक आदवी ने मुस्कुराते हुए स्वागत किया कहते हैं आईए गाड़ी सीडियां उपर रखिये और इस प्रकार से तुम्हें उसमें धैर होना चाहिए तुम्हें उसमें फेथ होना चाहिए ठीक है आस्था से बड़ी कोई चीज नहीं है मैं तुमसे कहता हूँ और प्रेम से बड़ा कोई बंधन नहीं है प्रेम सब जगे तुम्हें बांधता है लेकिन सब जगे ऐसे बांधता है जैसे कि कि तुम सब जगे से मुक्त हो जाते हो यह कमाल है प्रेम का ठीक है गीता के बारव्यद्ध है मैं जाओ और देखो मैयव मन अधस्तु मैई बुद्धी निवेश्यशी निवेश्यशी मैयवत उर्धम नसंसया केवल स्लुक लिक कहने के लिए नहीं कहा गया है जहां जाओगे उससे पाओगे टेकिन उसमें इंवेस्टमेंट तो करते नहीं हो तो अगर अगर अपने जीवन में आनंद चाहते हो तो अपने दिमाग को सिर्फ परमेश्यवर में लगाओगा तुमसे कहता हूँ ठीक है तो तो तुमसा आनंद का भान हर जगे करोगे जैसे कि मैं करता मैं परइशानी में बीव üzसा बाद करता हूं कही में अस्प recib 봤 युदि है आपको आनंद की परिभाचा कुछ समझ में आई होगी धन्यवाद